तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आप ncb Bank, al ahli bank या फिर snb Bank आप कह सकते हैं, तीनों बैंक का नाम एक ही है। इस बैंक में आप अपने अकाउंट में Beneficiary को कैसे ऐड कर सकते हैं, ऐड करने के बाद आपको कैसे मनी ट्रांसफ़र करना होगा, चाहे आप बात मनी ट्रांसफ़र कर इंटरनेशनल मनी ट्रांसफ़र की हो या फिर नेशनल मनी ट्रांसफ़र जो आप सऊदी अरब के अंदर ही ट्रांजैक्शन करेंगे। दोस्तों मनी ट्रांसफ़र करने से पहले आपको Beneficiary add करने की ज़रूरत होती है। Beneficiary add करने में आपके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपकी जो इकामा आईडी है वो एक्सपायर नहीं होनी चाहिए। दूसरी जो रिक्वायरमेंट है वो बैंक की तरफ से होती है कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो एक्टिव होना चाहिए, ब्लॉक नहीं होना चाहिए बैंक की तरफ से। अब दोस्तों तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है कि आपका जो मोबाइल नंबर बैंक में रजिस्टर्ड है वो आपके पास होना चाहिए, क्योंकि बैंक से वेरिफिकेशन के लिए एक कॉल आता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इस पूरी प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे कंप्लीट करना है। दोस्तों इस पूरी प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप समझाने के लिए चलते हैं आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर, वहीं पर प्रोसेस हम आपको बताते हैं। दोस्तों उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट की अगर आपने अभी तक Unlimitedseekho चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि ऐसी यूजफुल वीडियो जो टॉपिक हम हर रोज आप लोगों के लेकर आते रहते हैं। दोस्तों मेरा नाम है शमशाद और आप देख रहे हैं Unlimitedseekho। चलिए कुछ नया सीख लेते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपना मोबाइल एप्लीकेशन ओपन करके यहाँ पे ऐसा इंटरफेस जब आपके सामने आ जाएगा, सिंपली यहाँ पर आपको QuickPay वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर QuickPay बेनिफिशरीज़ का ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके जो पुराने Beneficiary वहाँ पे सब शो हो रहे हैं। सिंपली यहाँ पर Add_Beneficiary पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने प्लीज़ सेलेक्ट कंट्री का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको आपकी कंट्री को सर्च कर लेना है। चलिए मैं इंडिया सर्च कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर इंडिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सेलेक्ट डिलीवरी टाइप, तो सिंपली अगर आप बैंक में भेजना चाहते हैं तो बैंक अकाउंट ट्रांसफ़र पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद प्लीज़ सेलेक्ट बैंक, तो सबसे पहले मैं अपनी बैंक यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में सेंड करने वाला हूँ। सिंपली मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इस यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये रहा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। सिंपली सबसे पहले यहाँ पर आपको आपका अकाउंट नंबर चूज़ करके यानी कि अकाउंट नंबर फिल कर लेना है। यहाँ पे जैसे दोस्तों आप अपना अकाउंट नंबर फिल कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको प्लीज़ सेलेक्ट करेंसी का ऑप्शन दिख रहा है नीचे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, ध्यान रहे कि आपका अकाउंट नंबर गलत नहीं होना चाहिए। उसके बाद सेलेक्ट करेंसी पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद INR यानी इंडियन नेशनल रुपीज़ का फुल फॉर्म होता है, यहाँ पे ये आपको सेलेक्ट कर लेना। हालांकि इसके अलावा कोई ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। उसके बाद सिंपली यहाँ पे आपको सिटी टाइप कर लेना, जो आपका सिटी हो जहाँ पर आपकी बैंक है। उसके बाद सिंपली आपको इंग्लिश का फर्स्ट नेम यहाँ पे आपको टाइप कर लेना। चलिए मेरा फर्स्ट नेम शमशाद, तो मैं यहाँ पे शमशाद टाइप कर लेता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों प्रॉब्लम ये होती है कि कुछ लोगों को पता नहीं होता कि हमको इंग्लिश सेकंड नेम में क्या टाइप करना है। तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जो यहाँ पे आपको रेड स्टार दिख रहा है, इस रेड स्टार का मतलब होता है कि ये वाला जो कॉलम है कंपलसरी है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि बीच वाला जो सेकेंड नेम है इसमें इस कॉलम में कहीं पे भी स्टार नहीं दिया गया है, इसलिए ये ऑप्शनल होता है। सिंपली इसको आपको छोड़ देना है, इसमें कुछ भी टाइप नहीं करना है और आपको जो आपका लास्ट नेम उसको टाइप कर लेना है। उसके बाद आपको आपका मोबाइल नंबर टाइप कर लेना है। मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पर एड्रेस टाइप कर लेना है। आपका जो Beneficiary add कर लेते हैं उसका एड्रेस कहाँ का है, यानी कि उसकी बैंक कहाँ की है। उसके बाद यहाँ पर रिलेशनशिप विद रेमिटर, यानी कि आपके साथ वो का उसका क्या रिलेशनशिप है, वो आपका क्या लगता है, भाई लगता है, फ्रेंड लगता है। सिंपली मैं यहाँ पर फ्रेंड टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको प्रोसीड वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके बाद प्रोसीड पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे यहाँ पर फाइनली कंफर्मेशन के लिए आपके सामने एक ऐसा पेज एंटर हो गया है।
उसके
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखने को मिल जाते हैं, कंफर्म, मॉडिफाई, कैंसिल। तो सब डिटेल को मैच करके आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा टाइम ले सकता है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आपको कॉल मी पे वो पहले से क्लिक हो चुका होता। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक कॉल चली गई जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इस नंबर से कॉल आई है।
इस
कॉल में दोस्तों बताया जा रहा है कि जो नंबर आपने Beneficiary का ऐड किया है अकाउंट नंबर, उस अकाउंट नंबर को कंफर्म करने के लिए आपके नंबर पर एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर कीजिए। तो सिंपली आप अपने नंबर पे जो ओटीपी है उस ओटीपी को सिंपली इस कॉल के साथ में जैसे आप एंटर करेंगे, यानी कि यहाँ पे जो कंप्यूटर बोलता है उसको रिवर्स में जब आप अपना जो ओटीपी आया है उसको एंटर करेंगे, तुरंत आपकी जो कॉल है वो अपने आप समाप्त हो जाएगी और सिंपली आपके मोबाइल नंबर पर एक ऐसा मैसेज आ जाएगा जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। दोस्तों जैसे ही आपके नंबर पर मैसेज आ जाए, सिंपली आप जाके अपनी Beneficiary लिस्ट में चेक कर सकते हैं। वो Beneficiary जिस पे आप, जिसको आपने अभी अभी ऐड किया है वो आपकी लिस्ट में शामिल हो चुका है। अब यहाँ पर मैं आपको प्रूफ के लिए मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ कि ये जैसा कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा बैक जाता हूँ, उसके बाद जैसे मैं बैक गया यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद मैं आपको दिखा दे रहा हूँ यहाँ पर जो Beneficiary मैंने ऐड किया है, यहाँ पर शमशाद अली वाला नाम आप देख सकते हैं, इस Beneficiary को मैंने ऐड किया है। सिंपली यहाँ पर मेरा Beneficiary add हो चुका है। अब दोस्तों ऐसे ही आप इंटरनेशनल मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और नेशनल मनी ट्रांसफ़र करने की मैं बात अगले वीडियो में आप लोगों से करूँगा, वीडियो बहुत लंबी।
I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ऐसी यूजफुल वीडियोज और टॉपिक हम हर रोज़ आप लोगों के लेकर आते रहते हैं।